Hello everyone, welcome back to my YouTube channel easy step clear concept. आज की जॉब की update indian institute of science की तरफ से रिक्रूटमेंट निकली हुई है 2022 की तरफ से। कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, जब भी आपके सभी सवाल और डाउट यहाँ क्लियर होने वाले। और जो भी व्यूअर इस चैनल पर न्यू है वो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूले एंड साथ ही साथ घंटी के आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो। पोस्ट नेम की बात करें यहाँ तो पोस्ट नेम आपका टेक्निकल असिस्टेंट ये आपका पोस्ट नेम रहने वाला है। टोटल 100 पोस्ट पे ये रिक्रूटमेंट निकली हुई है, जिसकी स्टार्टिंग डेट की बात करें तो 7 फरवरी 2022 एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट की बात करें तो 28 फरवरी 2022 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब से एप्लीकेशन मोड आपका ऑनलाइन रहने वाला है। रिटर्न एप्टीट्यूड टेस्ट की बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। ऑफिशियल साइट हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहे हैं, आप वहां से जाकर डायरेक्ट एप्लीकेशन फॉर्म भी फिलअप कर सकते हैं। एंड अगर आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी आप इजीली पढ़ सकते हैं। एंड अगर आप Telegram Page को ज्वाइन करते हैं तो जो वीडियो हम अपलोड नहीं करते उसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ हम Telegram Page पर प्रोवाइड करते रहते हैं। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो ज़रूर Telegram Page को ज्वाइन करना ना भूले। एंड वीडियो अगर आपको इस चैनल पर हेल्पफुल लग रहा है तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूले एंड साथ ही साथ घंटी के आइकन को भी हिट कर दे ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो। टोटल वैकेंसी की बात करें यहाँ डिटेल वाइज में तो यहाँ टेक्निकल असिस्टेंट के लिए 100 वैकेंसी अवेलेबल है, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए 42 वैकेंसी है, ओबीसी के लिए 25 है, एससी के लिए 16 है, एसटी के लिए 7 वैकेंसी है एंड ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ 10 वैकेंसी अवेलेबल है। फ्रेशर कैंडिडेट भी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। जो भी है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है वो B B tech, B architect, B S C, B V S से आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम यहाँ आपको 55 मार्क होने चाहिए जब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आप नोटिफिकेशन से भी चेकआउट कर सकते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। एंड नेक्स्ट डिस्कस करने वाले एज लिमिट की तरफ, तो यहाँ age limit 26 year age limit रहने वाली है। जो आपकी एज काउंट होने वाली है वो 28/2/2022 से यहाँ आपको एज काउंट होने वाली है। रिलैक्सेशन आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। एप्लीकेशन फ़ीस की चार्जेस की बात करें यहाँ तो जो भी कैंडिडेट जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी पे करना है। और जो भी candidate S C, S T, P W D, transgender, E ex serviceman और वुमेन कैंडिडेट में है वो उनके लिए यहाँ आपको कोई भी फीस भरने की ज़रूरत नहीं है। मतलब यहाँ मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर अगर आपको कुछ भी सवाल या डाउट रहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश करें, टेलीग्राम हो या व्हाट्सएप पे, ताकि आपके एक शेयर की वजह से नोटिफिकेशन भी किसी के काम आ सकती है। सैलरी की बात करें यहाँ तो लेवल 3 के अकॉर्डिंग आपको सैलरी प्रोवाइड हो रही है। यहाँ 21,700 यहाँ आपको सैलरी प्रोवाइड हो रही है, प्लस यहाँ आपको अलाउंसेस भी मिलने वाले हैं। एंड जो यहाँ आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो रिटर्न एप्टीट्यूड टेस्ट की बेसिस पे यहाँ आपका सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ आपका कोई भी इंटरव्यू नहीं होने वाला है, डायरेक्ट आपका यहाँ सिर्फ रिटर्न एप्टीट्यूड टेस्ट की बेसिस पे यहाँ आपका सिलेक्शन होने वाला है।
अप्लाई करने का प्रोसेस डिस्कस करें यहाँ तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल साइट पे जाना है double I S C dot A C dot in पर। देन आपको होम पेज पर जाना है एंड नेक्स्ट आपको एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करना है एंड उसको कम्प्लीटली रीड करना है। देन अगर आप एलिजिबल रहे तो आप इस नोटिफिकेशन को अप्लाई कर सकते हैं। एंड ऐसी ही आपको अगर गवर्नमेंट जॉब के रिगार्डिंग या ऑफ कैंपस से रिगार्डिंग या प्राइवेट जॉब के रिगार्डिंग आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो ये चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले एंड साथ ही साथ घंटी के आइकन को भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही था। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।